Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। मेरे प्यारे बच्चों, NTA ने नीट के application form के करेक्शन के रिगार्डिंग correction window open कर दिया है। जिन स्टूडेंट्स के नीट का application form फिल करते समय मिस्टेक्स हो गई हैं, वो अभी correction विंडो के टाइम corect कर सकते हैं। NTA ने नीट की वेबसाइट और अपनी वेबसाइट पर एक पब्लिक नोटिस जारी किया है, जिसमें डेट मेंशन की है और यह भी मेंशन किया है कि आप किस किस पार्टिकुलर्स में चेंज कर सकते हैं, करेक्शन कर सकते हैं, corect कर सकते हैं। तो एक बार नोटिस देख लेते हैं। तो इसमें पहले ये दिया गया है कि जो सेवंथ मई 23 को एग्जाम होना है ऑफलाइन मोड पर, उसके लिए correction window open कर दिया गया है। और ये बात इंफॉर्मेशन बुलेटिन में मेंशन थी कि बाद में टाइम बताया जाएगा कि correction window कब ओपन होगा। तो ये correction विंडो का जो टाइम है करेक्शन corect करने का, पार्टिकुलर्स में corect करने का, वो 8 अप्रैल 23 से लेके 10 अप्रैल 23 रात ग्यारह बज के पचास मिनट तक है। यानी कि आप 8 अप्रैल से लेकर के 10 अप्रैल रात ग्यारह बज के पचास मिनट तक करेक्शन कर सकते हैं। आप एक बार चेक जरूर कर लें, जिन स्टूडेंट्स के कोई मिस्टेक्स नहीं है वो भी चेक कर लें कि उन्होंने जो भी पार-, पार्टिकुलर्स फिल किया है वो सही किया है। एक बार चेक सारे स्टूडेंट चेक करके फिर लॉग आउट कर दें। चेक करने से कोई प्रॉब्लम नहीं है किसी भी प्रकार की। NTA ने ये साफ कहा है कि आप टेंथ अप्रैल 23 को रात ग्यारह बज के पचास मिनट तक ही करेक्शन कर सकते हैं, उसके बाद आपको कोई फैसिलिटी नहीं दी जाएगी इसमें करेक्शन करने के लिए। तो आप एक बार अपना फॉर्म लॉगिन करके देख लें कौन से पार्टिकुलर्स में आपकी मिस्टेक है, उसको आप corect कर दें। अब कौन-कौन से पार्टिकुलर्स में आप करेक्शन कर सकते हैं, mobile number, email address, permanent address और प्रेजेंट एड्रेस में आप करेक्शन नहीं कर सकते हैं, ये क्लियरली लिखा हुआ है। इसके बाद में जिन कैंडिडेट्स का आधार वेरीफाई हो रखा है, आधार का नंबर डालते समय, application form फिल करते समय आधार वेरीफाई कर रखा है, उन कैंडिडेट्स के लिए इसमें candidate name, date of birth और जेंडर, इनमें करेक्शन नहीं कर सकते जिनका आधार वेरीफाई हो रखा है। फादर नेम और मदर नेम दोनों में से किसी एक को corect कर सकते हैं आप। कैटेगरी corect कर सकते हैं। अगर आपने जनरल फिल की है, ओबीसी कर सकते हैं, उसके लिए आपको सर्टिफिकेट अपलोड करना होगा या डिक्लेरेशन अपलोड करना होगा, यानी कि कैटेगरी आप कोई भी चेंज कर सकते हैं।
इसके बाद मैं आपको यहाँ बताऊँ कि ये correction window में करेक्शन करने के लिए कोई fees नहीं लगती है, लेकिन अगर आप कैटेगरी चेंज करते हैं तो उसके लिए एप्लीकेबल हैं तो वो जो एडिशनल fees है वो लगेगी आपको। जैसे कि मान लो किसी ने यूआर कर रखा है तो यूआर की तो मैक्सिमम fees होती है, उसको तो पे नहीं करना होता है, लेकिन किसी कैंडिडेट ने एस सी एस टी कर रखा है, ओबीसी कर रखा है, तो उनके लिए ओबीसी की जो fees है वो fees अगर वो यूआर करना चाहते हैं तो उनको जो एडिशनल fees है वो पे करनी होगी, क्योंकि यूआर की fees ज्यादा है, एस सी एस टी की कम है। तो अगर आप कैटेगरी चेंज कर रहे हैं तो एप्लीकेबल हैं तो एडिशनल fees पे करनी होगी। किसी ने यूआर कर रखा है, E W S, S C S T करना चाहते हैं तो उसके लिए कोई fees आपको एडिशनल पे करने की जरूरत नहीं है इसमें। तो आप कैटेगरी चेंज कर सकते हैं, सिटी एंड मीडियम चेंज कर सकते हैं, qualification passing year class tenth और ट्वेल्थ का चेंज कर सकते हैं। इसमें ये पर्टिकुलर जिनका आधार वेरीफाई हो रखा है वो कैंडिडेट कर सकते हैं। अब जिनका आधार वेरीफाई नहीं हो रखा है उन कैंडिडेट्स के लिए name, father name, mother name इनमें चेंज कर सकते हैं। कैंडिडेट नेम में चेंज कर सकते हैं, फादर नेम में चेंज कर सकते हैं, मदर नेम में चेंज कर सकते हैं, लेकिन इन तीनों में से कोई एक चेंज कर सकते हैं, ओनली कोई एक चेंज कर सकते हैं। इसमें भी कैटेगरी चेंज कर सकते हैं, सब कैटेगरी चेंज कर सकते हैं जिनका आधार वेरीफाई हुआ है या नहीं हुआ है। अगर कोई पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट है, पहले उन्होंने पीडब्ल्यूडी फिल नहीं किया है तो वो कर सकते हैं, चाहे उनका आधार वेरीफाई है या नहीं है। इसके बाद जिनका आधार वेरीफाई नहीं हुआ है, डेट ऑफ बर्थ चेंज कर सकते हैं, जेंडर चेंज कर सकते हैं, सिटी एंड मीडियम चेंज कर सकते हैं और क्वालिफिकेशन चेंज कर सकते हैं, पासिंग ईयर टेंथ और ट्वेल्थ का चेंज कर सकते हैं। तो ये पार्टिकुलर्स आप चेंज कर सकते हैं इसमें। फिर भी अगर आपको डाउट है, कोई ज्यादा मिस्टेक्स हो रही है, चेंज नहीं कर पा रहे हैं, तो आप NTA को मेल लिख सकते हैं NEET at the rate of N T A dot A C dot in, या फिर आप toll free number zero double one four zero seven five nine triple zero पर बात कर सकते हैं। आपको ज्यादा परेशान होने की जरूरत नहीं है। अगर दिक्कत हो गई है, कोई मिस्टेक्स हो गई है तो उसमें आप बात कर लें। फिर भी जिन कैंडिडेट्स ने fees पे की है, एडमिट कार्ड उनका आना ही आना है। आप टेंशन में रह के अपने पढ़ाई का नुकसान न करें। नीट का एग्जाम आपका लगेगा, अ, काफी माइनर मिस्टेक्स हो जाती हैं स्टूडेंट से, लेकिन उन माइनर मिस्टेक के चलते किसी की एग्जाम रुकती नहीं है, ये हमने प्रीवियस ईयर में देखा है। फिर भी आपको जो भी करेक्शन करना है टेंथ अप्रैल 23 तक आप करेक्शन कर दें। अगर फिर भी कोई प्रॉब्लम आती है तो आप NTA को मेल लिख सकते हैं, उनसे फोन से बात कर सकते हैं, या फिर अगर हमारे लायक कोई है तो आप हमारे को कमेंट्स में लिख सकते हैं। तो ये जानकारी थी correction window के बारे में। correction window स्टार्ट हो चुका है, अभी कुछ ही दिनों बाद में आपका एग्जाम सिटी का पता लग जाएगा कि कौन सी सिटी में आपका एग्जाम है, उसके बाद में एडमिट कार्ड आ जाएगा। एग्जाम आपकी नजदीक आ चुकी है, आपको अभी तैयारी करनी है, अच्छी तैयारी के साथ में एग्जाम देना है। मैं ईश्वर से कामना करता हूं कि आपका इस बार सिलेक्शन अवश्य होगा। तो मिलेंगे नई अपडेट के साथ में नए वीडियो में, तब तक best of Luck.